Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं prawn masala curry की रेसिपी। इसे jhinge ka salan के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही आसानी से कम Ingredients का इस्तेमाल करके शानदार prawn masala curry बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Prawn curry बनाने के लिए हमने पैन में दो tbsp तेल अच्छे से गरम कर लिया। इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा, साथ ही में ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ की प्याज। इस प्याज को हमने रफली चॉप कर लिया है। अब हमें मीडियम फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करना है जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। तो तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद आप देख सकते हैं कि प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली चॉप कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। तो एक बड़ी हरी मिर्च को इस तरह से हमने बड़े पीसेस में कट कर लिया। 20 लहसुन की कलियां ली है और हमने 2 इंच के अदरक के टुकड़े को छील कर उसकी स्लाइसिस कर ली। अब इन सारे Ingredients को हमें तेल में मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। इस तरह से टमाटर जब थोड़े सॉफ्ट होने लगे तब तक हम इनको फ्राई करेंगे। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इनको पैन में से निकाल लेंगे और रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद इसमें तीन से चार tbsp जितना पानी ऐड करके इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब उसी पैन में हम चार tbsp तेल ऐड कर देंगे और तेल को गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे। खड़े मसालों में हमने लिया है एक तेज पत्ता, सात काली मिर्च, दालचीनी और एक फूल चकरी। कुछ सेकंड तक खड़े मसालों को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही में इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे जैसे कि एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और ग्रेवी को बढ़िया सा कलर देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन मसालों को हमें लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है।
लो फ्लेम पर हमने इन मसालों को 10 से 12 मिनट के लिए अच्छे से भून लिया। अब देख सकते हैं कि मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें प्रॉन्स ऐड कर देंगे। तो हमने एक किलो प्रॉन्स लिए थे, लेकिन साफ़ करने के बाद इसकी क्वांटिटी 500 ग्राम हो गई। प्रॉन्स को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे डेढ़ टीस्पून नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमें प्रॉन्स को ज़्यादा नहीं पकाना होता, क्योंकि ओवर कुक होने की वजह से ये थोड़े हार्ड हो जाते हैं। इसलिए मसालों के साथ हम इसे लो फ्लेम पर सिर्फ 10 मिनट के लिए पकाएंगे। तो इसे कवर करके पकाएंगे और बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे। तो इसे कवर करके हमने लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया। एक बार इसे चेक कर लेंगे। इस स्टेज पर हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो हम इसमें एक कप यानी कि 200 ml पानी ऐड कर देंगे और ग्रेवी का पानी ऐड करने के बाद गैस की फ्लेम को हाई करके हाई फ्लेम पर इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। ग्रेवी का पानी ऐड करने के बाद हमने इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पका लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला और ऐड करेंगे दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस स्टेज पर आप इसमें एक टीस्पून जितनी भुनी हुई कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। अब हमारी बनाई हुई prawn masala curry या फिर झींगे के सालन को हम सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है मसालेदार prawn करी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।